डियर सब्सक्राइबर्स वेलकम टू दा कंप्रिट एकजाम आज के स्टुड़न में डिस्कस करेंगे बॉयला जिस से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टन फिप्टी एंप सीकों डिस्कस करेंगे मैंने ऐसे एंप सीक्व यहाप पर सिलेट किया जो बार बार एकजाम में कर दीजे तक आने वाली हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक आउन टाइम पूच जे और में इस वीडियो की पीडियाप फैल इस वीडियो के डिस्क्रिप्स बॉक्स में दी है तो आप हमारा टेलीग्राम ग्रूप भी जॉइन कर लीजे वहापे आपको सारी पी नमक पाया जाता है तो वह पाया जाता है जिरो पाइंट फॉर परसेंट आप साल्ट फांड इन ह्यूमन बॉड़ी क्लियर निश्ट को सन देख लेते हूं डिसकवर्ड बैक्टेरिया यानि बैक्टेरिया की खोच किसने की तो किसने की लिवेन हॉक नाम के एक साइंटिस् जिवानों की खोच की है किसने लिवेन हॉक ने क्लियर चलते है नेक्स्ट कोस्चन पर नेक्स्ट कोस्टन है सुगर्केन इस टाइप आप जो सुगर्केन यानि क्या होता है गन्ना आप सभी ने देखा होगा तो किस वो किसका प्रकार है तो एक ग्रास का प्रकार है ग्रास याने क्या होता है घास देखिए जो सुगर केन हो गया जो गन्ना हो गया जो बांबू जो बास वग रहा है न वो ग्रास के कैटेगरी में आते हैं उनको घास की कैटेगरी में रखा है तो आपको यह याद रख रहा है क्लिएर चलते हैं फिस दॉस्टराइल और फंसनल वी नीट आप की घेली चेल संथे फनकेडम उंडीर क्रीकेस होषे पर्ऩा totsबार संदिशिते लेंख में ट्रॉट सेमहं इंटेय आंड है इंग शाच को से नार्य भी टर्सक्यों में वहंआख गया इसषन है याने इसा कौन सा विटैमिन है जो human के body में जो synthesize किया जाता है बैक्टेरिया की दोरा synthesize किया जाता है तो वो है विटैमिन के कौन सा विटैमिन है विटैमिन के clear next question देख लेते हैं वाट इस दा एक्स्टेजरी औरगन आप कॉक्रोज याने जो कॉक्रोज है उसका जो एक्स्टेजरी औरगन याने क्या होता है उससरजंग अंग कोन सा है तो वो है मालपी जेन ट्यूबूल कोन सा है मालपी जेन ट्यूबूल आर दे एक्स्टेजरी औरगन आप कॉक्रोज के लिएर चलते है next question पे next question है the terminal part of carpelle in a flower वीच में भी sticky ने फ्लावर देखें फ्लावर में क्या बोल रहा है कारपल आप सबीने तो देखा होगा कारपल जो flower होता है वो च्यार याँ पांच पार्ट में डिवाइड होता है एक कारपेल हो गया सेपल, पेटल, स्टिगमा, एंडरोसियम, गाइनोसियम, तो अपने को यही पूछ रहा है, जो ऐसा कौन सा पार्ट है, जो सबसे ज्यादा स्टिकी होता है, तो वो होता है, स्टिगमा, कौन सा होता है, स्टिगमा, आपने देखा होगा, एक फूल होता है, फूल के उपर एक stigma होता है stigma की बाजो में एसे चोटी चोटी नहीं क्या है अजसे काटी होते तो क्या होता है जैसे pollination होता है तो उसके जो pollen grains right आते और stigma क्या होता है sticky होता है तो उसके वो आकर चिपक जाते उसके बाद क्या होता है वाप फर्टी लाइजिशन प्रोसेस होती है तो आपको यह याद रखना है और अगर आप वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए इस वीडियो को जब तक आप वीडियो को शेयर नहीं करते तब तक हमको मूटिवेशन इसलिए आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को जादा से ज्यादा जितने भी आपके स्टेटि रिलेटेड मटीरियल है वाप इस वीडियो को जादा से जाद आपने फ्रेंड के साथ जरूर करना देख लेए रिदेमिक कॉन्ट्रैक्शन और लाइनिंग ओप मसल of canal to push food along the guts is called peristalsis correct answer is peristalsis clear चलते हैं next question पर next question है which is the muscular tissue that is multi-nucleated correct answer is skeletal muscle यहने इसी कुन सी जो muscular tissue है उसका example बता रहा है क्या multi-nucleated तो correct answer हो जाएगा skeletal muscle clear next question देख लेते which enzyme is present in all members of animal kingdom expect protozoa तो इसका correct answer क्या हो जाएगा MLS क्या हो जाएगा MLS हो जाएगा clear चलते है next question पर next question है leptospheriosis is the disease caused by जो leptospheriosis नाम का एक BCJ वो किसके द्वारा होता है वो bacteria द्वारा होता है बहुत important question है यह 10-20 या कितने बार बोलो अंगिनेत बारे एक जहमें पूचा गया है तो इसलिए आप सभी से रिक्वेस्टे की वीडियो को एंट तक जरूर देखना क्योंकि आसे आने वाले आपके एक जहमें एक या दो कुस्टन आपको जरूर देखने को मिलेंगे clear next question देख लेते which substance is predominantly found in urine जो urine है जो मानव का मुत्रहवा पर ऐसा कौन सा सब्स्टन है वो पाया जाता है तो पाया जाता है क्रैटीन कौन सा पाया जाता है क्रैटीन यह सब्स्टन्स पाया जाता है human के urine में clear next question देख लेते नेक्ट question in and the animal in which body cavity is absence is known as an animal की ऐसे कौन सी जो body cavity होती है एनिमल में जो absence होती है तो यह अपने को पूछ रहा है तो correct answer is हो जाएगा echolomates correct answer is echolomates के लिए और next question देख लेते अबी ओली is related to which system of human body correct answer is respiratory system यह जो avioli है वो जो इंसान की जो body human body से relate करता है किस से relate करता है वो respiratory system से relate करता है यह स्वसन संस्था उससे यह relate करता है clear next question देख लेते हैं next question है plant tissue are how many types जो plant की जो tissue है जो पेड़ पौध है उनकी उत्तक है वो कितने प्रकार की होते है तो कुल तीन प्रकार की होते है और three types clear next question देख लेते हैं next question है auxiliary bird develop into we chop the following part of plants correct answer is branch अब यहां पर एक term है auxiliary bird तो इसका क्या मतलब होता है आप सभी ने देखा होगा आप अपने घर में क्या करते है शो की लिए कुछ नहीं क्या एक मर्का सा लेते है कुछ भी ऐसा नहीं क्या काच का ऐसा ग्लास वगरा सा बड़ा सा एक क्या बोलते है गंबले ट वहां से कुछ पार्ट अलग-अलग हो जाते और new bird formation होता है तो वह है auxiliary bird और वह किस प्लाव जो प्लाव के कौन से पार्ट में होता है तो यहीं अपने को पूछ रहा है तो branch में यह होता है बहुत important question है बहुत बार एक जहां में पूचा गया है clear next question देख लेते है next question है myopia is depict of ice which also known as जो myopia है देखे सबसे पहले आप जान लीजिए myopia यह क्या होता है यह जो आखों की बिमारी होती है तो उससे क्या कहा जाता है तो क्या कहा जाता है near sightness क्या कहा जाता है near sightness यह कहा जाता है clear next question देख लेते हैं dash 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 is the multi branch polysaccharide of glucose that serves as form of energy storage in animal and fungi correct answer is glycogen मैंने आपको कई बार इन वीडियो में मैंने आपको बता है biology के कई वीडियो में आपको बता है कि इंसान को जो body होती होती है तो किस फॉर्म में होती होती है glucose के फॉर्म में तो यह अपने को पूच रहा है glycogen is the multi branch polysaccharide of glucose that serves as the form of energy storage in animal and fungi clear next question देख लेते हैं next question मिसो थैलिमिया इस टाइप ऑप कैंसर देखे यहां से आपका कैंसर बन गया कि मिसो थैलिमिया क्या है एक कैंसर है the most common are affected in it is the lining of lungs जो मिसो थैलिमिया एक कैंसर है उससे जो इनसान का सरीर है उससे कौन सा पार्ट affect होता है तो lungs जादा से जादा affect होते clear next question देख लेते हैं the yellow color of human urine is due to eurochrome जो इनसान का जो मुत्तर होता है वो किस रंका होता है वो पीले रंका होता है तो वो क्यों होता है तो वो होता है eurochrome के द्वारा eurochrome नाम का एक pigment होता है clear next question देख लेते है next question which is the largest part of human brain correct answer is sedium bram बहुत बार यह question मैंने आपको करवाया है clear next question देख लेते which cell give rise the various organ of the plant to keep the growing यहने ऐसे कौन सी सेल है जो और्गन जो प्लांट के जो और्गन उनको ग्रू करने के लिए यह ज़्यादा से ज़्यादा responsible होती है तो इसका correct answer हो जाएगा meristematic correct answer is meristematic clear next question देख लेते next question है contraction of heart is also known as systole देख आपको दो टर्म मिल सकते एक contraction और exolation जो exolation होता है उसको क्या बोल जाता है diastal और जो contraction होता है उसको क्या कहा जाता है systolic clear next question देख लेते which organism does not fit into the cell theory correct answer is virus clear next question देख लेते हैं next question है the latter form primary xylem element are current correct answer is protoraelm Alex clear next question देख लेते what is the plant sale wall mainly composed of cellulose जो plant sale کی जो जो ओती है तो किसकी बनी होती है तो बनी होती है तो किसकी बनी होती है घ्रose की बनी होती है निक देख लेते vitamin A also known as retinol जो vitamin A है उसका नाम क्या है तो उसका नाम है रेटिनॉल आपको याद रखना है बहुत इंपॉर्टन कोश्चन है निस्ट को सन देख लेते हैं बेबी ब्लू वेल जो वेल मचली होती है उसका जो बेबी यह चोटा उसका जो बच्चा हो रहा होता है वो ड्रिंक धीस मेनी लिटर्स ऑप मिल्क पर डे यह जो ब्लू वेल इस काल्ड यूनिवर्सल डोनर यह आप कीजिएगा यह आप डोनर होगा थोड़ा सा टाइपिंग मिश्टिक हो गया वीच ब्लूड ग्रूप इस काल्ड़ अज उनिवर्सल डोनर करेक्ट एंसर इस ओ देखें ब्लूड ग्रूप च्यार प्रकार के होते हैं कुन से ए बी ए बी और ओ तो उसमें से जो ओ ब्लूड ग्रूप है उसको इनिवर्सल डोनर कहा जाता है और जो ब्लूड ग्रूप ए बी है उसको क्या कहा जाता है इस और निश्ट को सन देख लेते वीच ऑब इस इस नौट अट आप प्लांट एन इसकों सा है जो प्लांट का एक रहा होता है तो वह किस ग्रूप में वह फिट बैटता है तो वह हर्प्स के इसमें फिट बैटता है क्लियर निश्ट को सन देख लेते हैं प्राम वाट प्लांट वास पेपर ओरिजनली मेडिया निक किस प्लांट से जो पेपर है वह तयार किया जाता है तो किसके पाइपर correct answer is papras, clear next question देख लेते हैं, which of the following is not decent plant, correct answer is banana, जो बनाना है वो decent plant नहीं है, clear next question देख लेते हैं, how much blood is in the human body, correct answer is 5.5 liter, जो इंसान का सरीर है, उसमें कितना liter खून होता है, तो कितना होता है, clear next question देख लेते हैं, how many facial muscles are involved in speaking, correct answer is 70, जो facial muscle है, जो इंसान कर सकता है, उसका पता लगा सकता है, clear next question देख लेते हैं, what is the word for person with very pale skin and eyes, यहने ऐसा इंसान जिसकी जो skin है, वो pale color यानि yellowish color की होती है, आख हो और जो skin का color वो yellowish color का होता है, तो उस person को क्या कहा जाता है, तो क्या कहा जाता है, what sensory function do the ears provide other than hearing, correct answer is balance, correct answer is balance, clear next question देख लेते, किसे कहा जाता है, जो species है, जिसको originate किया गया था, तो उसको कहा जाता है, author Charles Darwin को, clear next question देख लेते हैं, which group of animal is Charles Darwin best known for studying, जो Charles Darwin है, उन्होंने किस कौन सा group है animals का, जिसको उन्होंने बहुत अच्छी तरह से उसकी study की थी, तो वो है birds, और जो birds है, एक kingdom में आता है, तो किस kingdom में आता है, ears, कौन से kingdom में, ears, clear next question देख लेते, which of the following is the member of whale family, correct answer is nor whale, correct answer is nor whale, जो whale मचली, आप सभी ने तो देखा होगा, तो किस family के अंदर आती है, तो आती है, nor whale के अंदर, clear next question देख लेते हैं, next question है, what is the study of animal life called, जूलाजी, जो animal life है, उसको क्या कहा जाता है, जूलाजी, जहाँ पर animals से related, अध्यन वगरा किया जाता है, उसको जूलाजी कहा जाता है, और जहाँ पर plants से related, अध्यन किया जाता है, तो उसको क्या कहा जाता है, botany, clear next question देख लेते हैं, in science, what is the name of the classification of plants and animal, correct answer is take zoonomy, क्या कहा जाता है, जिसको अपन study करते हैं, classification करते हैं, किसका plants और animal का जो वर्गी करन किया जाता है, उसे क्या कहा जाता है, तो उसको टेक्जोनोमी कहा जाता है, clear next question देख लेते हैं, next question है, how many set of legs do the syrims have, यहाँ पर देख एक termi, s-h-r-i-m-p-s, इसका मतलब क्यों होता है, स्रिम्स, आप सभी ने तो देखा होगा, स्रिम्स यानि जहींगा मचली, जो जहींगा मचली होते हैं, उसके अंदर जो legs होते हैं, पैरों के कितने set होते हैं, कुल 5 set होते हैं, clear next question देख लेते हैं, the process of cell division can takes place by mitosis, जो यहां पर आपसे question ऐसा भी पूचा जा सकता है, कि cell division की जो process है, उसको क्या कहा जाता है, उसको mitosis के नाम से जाना जाता है, clear next question देख लेते हैं, next question है, how many sweat glands does the average person have, correct answer is 2 million, एन एक average person में जो sweat gland होती है, वो कितनी होती है, तो वो कुल 2 million तक होती है, clear next question देख लेते हैं, spermology is the study of seed, correct answer is seed, जो spermology है, इसमें study की जाते हैं, किसकी seed की, आपसे कभी-कभी ऐसा भी question पूच्छा जा सकता है, formation of sperm is known as spermatogenesis, जो sperm का formation होता है, उसको क्या कहा जाता है, स्पर्मेटोजेनिसिस कहा जाता है, clear next question देख लेते हैं, next question है, who is known as father of जुलाजी, correct answer is Aristotle, जो जुलाजी है, यानि जीव शास्त्र का पिता किसे कहा जाता है, अरिस्टोटल को कहा जाता है, अगर आपसे पूचा जाए, कि बाटनी का पिता किसे कहा जाता है, तो वो कहा जाता है, थियो फ्रॉस्टस को, किसको, थियो फ्रॉस्टस को, clear next question, और इस वीडियो का last question देख लेते हैं, अनिमल विदाउट रेट ब्लड सेल, correct answer is earthworm, अब यह आप एक टर्म है, रेट ब्लड सेल, यहने आरबीस, यहने इसा कौन सा एनिमल है, जिसमें आरबीसी नहीं होते, तो वो होता है, earthworm, clear, तो यह ती छोटी से वीडियो, जैसा कि मैंने starting में आपको बोला था, last मैं आपसे question भी पूछूंगा, जिसका अंसर सभी को देना है, तो देखते हैं, हमारा Twitch का question क्या है, who led the revolt in 1857 in Bihar, तो मैंने आपी चार option दे रखे, बताए, मैंने question आपको पिछले वीडियो में करवा रखे, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है, तो जाए और वीडियो देख ल दीजे, जब आप like करते हैं और share करते हो, तो हमारा भी motivation बढ़ता है, और आपके लिए और अच्छे अच्छे इसे वीडियो हम provide करते हैं, clear thanks for watching this video, complete exam always with you.